नमस्कार दोस्तों, HAMARA BIHAR में आपका स्वागत है। आज है 29 अप्रैल 2020 और 29 अप्रैल 2020 से जितने भी CURRENT AFFAIRS के क्वेश्चन हैं जो बिहार से जुड़े हुए हैं उसका आज हम डिस्कस करेंगे। और दोस्तों इस वीडियो का अगर आप पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो जिस उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। और पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल से भी डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम एप्लीकेशन में सर्च कीजिए HAMARA BIHAR HB और चैनल को ज्वाइन कीजिए, वहाँ पे आपको सारे दिन का पीडीएफ हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में मिल जाएगा। और दोस्तों इस वीडियो के लास्ट में मैंने रिवीजन का दो क्वेश्चन रखा है जिसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है, तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का पहला क्वेश्चन है, राज्य सरकार ऋण चुकाने के लिए सिंकिंग फंड का उपयोग करेगी। तो राज्य में सिंकिंग फंड का कब गठन किया गया था? सिंकिंग फंड कब गठित किया गया था? तो बिहार में सिंकिंग फंड 2009 में गठित किया गया था। सी ऑप्शन इसका सही हो गया। अब चलिए इसके बारे में जानते हैं कुछ। तो 2009 में सिंकिंग फंड का गठन करने के बाद पहली बार इसके ब्याज की राशि का उपयोग राज्य सरकार लोक ऋण की किस्त चुकाने के लिए कर रही है। और विभिन्न किस्तों में राज्य को इस साल कुल 7,035 करोड़ रुपया चुकाना है। राज्य के सिंकिंग फंड में सात हजार छह सौ तिरासी दशमलव जीरो दो करोड़ रुपया जमा है, जिसमें मूलधन है पाँच हजार सात सौ चालीस दशमलव एक दो करोड़ और उसका ब्याज है एक हजार नौ सौ बयालीस दशमलव नौ जीरो करोड़ रुपया। और इस साल की कुल राशि सात हजार पैंतीस करोड़ रुपया को सरकार ने सिंकिंग फंड से चुकाने का फैसला किया है। और पहली किस्त के लिए आरबीआई ने अनुमति भी दे दी है। अब सिंकिंग फंड होता क्या है? तो सिंकिंग फंड एक तरह का फंड है जिसमें एक निर्धारित अमाउंट रखा जाता है और इसका इस्तेमाल आगे आने वाले समय में कर्ज चुकाने के लिए किया जाता है। बिहार सरकार सरकार द्वारा इस सिंकिंग, सिंकिंग फंड में हर साल लोक ऋण व अन्य बकाया चुकाने के लिए जीरो दशमलव पाँच फीसदी की राशि डाली जाती है, जिससे इसका इस्तेमाल वो भविष्य में कर सके। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन है, कोरोना को पराजित करने वाले राज्यों में बिहार को देश में कौन सा स्थान मिला है? तो बिहार का स्थान मिला है तीसरा। ठीक है, सी ऑप्शन इसका सही हो गया। प्रथम स्थान पे तमिलनाडु है तथा दूसरा स्थान पे राजस्थान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नौवीं से बारहवीं तक के छात्र किस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म की सहायता से करियर की पढ़ाई करेंगे? तो कैरियर की पढ़ाई करेंगे वो यूट्यूब के द्वारा। ये ऑप्शन इसका सही हो गया। अब चलिए, क्या है योजना यह? तो इसके लिए बिहार शिक्षा परियोजना परिषद ने यूनिसेफ की मदद से ऑनलाइन सेशन का शेड्यूल सभी जिला शिक्षा अधिकारी व जिला कार्यक्रम अधिकारी को भेज दिया है। शेड्यूल के अनुसार यूट्यूब करियर चैनल पर प्रत्येक सोमवार और गुरुवार को शाम 4 से 5 का समय तय किया गया है इस क्लास के लिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्रम योगी मानधन यो, पेंशन योजना में बिहार का देश में कौन सा स्थान पर है? तो बिहार देश में है छठा स्थान पे, सी ऑप्शन इसका सही हो गया। पहला स्थान पे दोस्तों हरियाणा है, दूसरा स्थान पे उत्तर प्रदेश है, तीसरा स्थान पे महाराष्ट्र है और चौथा स्थान पे गुजरात है, पांचवा स्थान पे छत्तीसगढ़ है और छठा स्थान पे है बिहार। ठीक है, राज्य में एक लाख अस्सी हजार लोग ही अभी तक इस योजना का लाभ ले पाए हैं। अब दोस्तों क्या है श्रम योगी मानधन पेंशन योजना, चलिए इसके बारे में जानते हैं डिटेल से। तो सरकार ने असंगठित क्षेत्र में काम करने वालों के लिए यह पेंशन योजना शुरू की है। इस योजना के तहत निवेशक को हर महीने कुछ राशि निवेश करनी होगी। सरकार इस योजना के जरिए 60 वर्ष की आयु पूरी होने पर निवेशक को हर महीने तीन हजार रुपये पेंशन की गारंटी देती है। इस योजना के जरिए निवेशक को जीवन भर पेंशन मिलेगा और इस योजना में आप जितना योगदान करते हैं सरकार भी आपके अकाउंट में उतना ही योगदान करेगी और 60 वर्ष की आयु तक योगदान करना होगा और सरकार भी उतना ही योगदान करेगी। 60 वर्ष पूरा होने पर तीन हजार रुपये पेंशन आजीवन मिलता रहेगा। और दोस्तों पत, जो आती होगा इन्वेस्ट जो करेगा, अगर उसका मृत्यु हो जाता है तो उसके बाद उसकी पत्नी को भी आजीवन पेंशन डेढ़ हजार रुपया मासिक मिलेगा। और पत्नी की मृत्यु होने के बाद उसके बाद कोई पेंशन की सुविधा उपलब्ध नहीं है। और निवेश कितना करना होगा, अगर व्यक्ति 18 साल से ऊपर है और 28 साल तक है तो 60 वर्ष की आयु में तीन हजार रुपये पेंशन के लिए पचपन रुपया निवेश करना होगा प्रति महीना, ठीक है। और उनतीस हजार से सॉरी उनतीस वर्ष से ऊपर का उम्र है तो सौ रुपया मासिक उसको निवेश करना होगा, इन्वेस्ट करना होगा। और चालीस वर्ष से ऊपर का एज है तो दो सौ रुपया उसको इन्वेस्ट करना होगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन है, पूर्व मध्य रेलवे ने पेपरलेस, पारदर्शी व तेज कामकाज के लिए कौन सा प्रणाली अपनाया है? तो ई ऑफिस का प्रणाली अपनाया है पूर्व मध्य रेलवे ने, बी ऑप्शन इसका सही हो गया। और इसके लिए पूर्व मध्य रेलवे ने अपने अधिकारियों को प्रशिक्षित किया है और आने वाले समय में पचास हजार से अधिक फाइलों को डिजिटलाइज कर इसे ऑफिस प्लेटफॉर्म पर लाया जाएगा। और पूर्व मध्य रेलवे का मुख्यालय वैशाली जिला के हाजीपुर में है और हाजीपुर दोस्तों वैशाली जिला का भी मुख्यालय है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, कोरोना के संकट में राज्य के शिल्पियों की मदद के लिए उसके द्वारा बनाया गया सामान राज्य की कौन सी संस्था खरीदेगी? तो एक संस्था है उपेंद्र महारथी शिल्प अनुसंधान संस्थान जो कि पटना में है और इसी के द्वारा राज्य के शिल्पियों के द्वारा बनाया गया सामान खरीदा जाएगा और यह राज्य सरकार इसकी घोषणा की है। तो सामान की कीमत का 50 प्रतिशत जिस समय सामान का आपूर्ति किया जाएगा उसी समय भुगतान किया जाएगा। और कोरोना के संकट के दौर में शिल्पियों को बाजार उपलब्ध कराने के लिए राज्य सरकार ने यह कदम उठाया है। और उपेंद्र महारथी शिल्प अनुसंधान संस्थान जो है दोस्तों ये पटना जिला में है।
अगला क्वेश्चन है, लॉकडाउन के दौरान देश के हर कोने में मुजफ्फरपुर के शाही लीची को पहुंचाने के लिए सरकार द्वारा किस समूह का गठन किया गया है? तो मुजफ्फरपुर के शाही लीची को देश के कोने कोने में पहुंचाने के लिए हॉर्टिकल्चर मार्केटिंग ग्रुप का गठन किया गया है सरकार के द्वारा। सी ऑप्शन इसका सही हो गया। इसके अंतर्गत शाही लीची के अलावा अन्य मौसमी फलों के उत्पादकों को भी जोड़ा जाएगा और इसमें देश के हर कोने के उत्पादकों और व्यापारियों को भी जोड़ा जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में काम पर सुरक्षा और स्वास्थ्य हेतु विश्व दिवस कब मनाया गया है? तो काम पर सुरक्षा व स्वास्थ्य हेतु विश्व दिवस मनाया गया है 28 अप्रैल के दिन। सी ऑप्शन इसका सही हो गया। यह दिवस कार्यस्थल पर दुर्घटना और बीमारियों की रोकथाम पर जोर देता है। पहली बार यह दिवस 2003 में अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन यानी अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन वर्ल्ड लेबर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा मनाया गया था। और इस दिवस का 2020 का थीम क्या है? तो दोस्तों 2020 का थीम है महा महामारी को रोकें। ठीक है, तो दोस्तों ये था आज का CURRENT AFFAIRS। चलते हैं कल के रिवीजन के तरफ। तो कल के रिवीजन का पहला क्वेश्चन था, बिहार के किस अस्पताल में प्लाज्मा थेरेपी के द्वारा कोरोना के इलाज की तैयारी की जा रही है? तो एम्स पटना में की जा रही है। बी ऑप्शन इसका सही हो गया। और कल का दूसरा क्वेश्चन था, हाल ही में देवानंद कुंवर का निधन हो गया है, वे क्या थे? तो वो बिहार के पूर्व राज्यपाल थे। सी ऑप्शन सही हो गया। तो आज के क्वेश्चन का आंसर हो गया बी और सी, सॉरी कल के क्वेश्चन का आंसर हुआ बी और सी। आज का रिवीजन का क्वेश्चन है दोस्तों, बिहार के किस व्यक्ति को फिनलैंड के एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया है? और आज का दूसरा क्वेश्चन है, राज्य के कितने पर्यटन स्थल पर ऑटोमेटिक वेदर फोरकास्ट स्टेशन बनाया जाएगा? तो इस दोनों क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है, तो फटाफट आंसर दीजिए। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा या हेल्पफुल लग रहा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए तथा अपने दोस्तों में जरूर शेयर करें। और दोस्तों इस वीडियो का अगर आप ऑडियो सुनकर रिवीजन करना चाहते हैं तो KHABARI APPLICATION पे HAMARA BIHAR चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। वहाँ पे प्रतिदिन शाम में इस वीडियो का ऑडियो अपलोड किया जाता है, जिसे सुनकर आप रिवीजन कर सकते हैं। और दोस्तों बिहार, BIHAR GK में इतिहास का चौथा भाग भी अपलोड हो गया है और उसका प्लेलिस्ट भी मैंने बना दिया है, तो प्लेलिस्ट में जा, जाकर आप सभी वीडियो देख सकते हैं। और आज का जो वीडियो अपलोड हुआ है BIHAR GK में इतिहास का, वो जैन धर्म पे आधारित है और जैन धर्म से जितने भी क्वेश्चन हैं, ठीक है, वो सारे को सम्मिलित किया गया है उस वीडियो में, तो वीडियो जरूर देखिए। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।